Welcome to INEXT exam. आज है 3 नवंबर 2022 और 3 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में international day to end impunity for crimes against journalist कब मनाया गया है? तो ये अभी 2 नवंबर को मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। International day to end impunity for crimes against journalist, यानी कि पत्रकारों के खिलाफ अपराधों के लिए दंड मुक्ति समाप्त करने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये हर साल 2 नवंबर को मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया था और 1 नवंबर को ही 7 भारतीय राज्यों का स्थापना दिवस मनाया जाता है। ये 7 भारतीय राज्य कौन से हैं? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, जिसमें से केरल ने अपना स्थापना दिवस इस बार केरल पिरवी दिवस के रूप में मनाया है। कर्नाटक ने राज्योत्सव के रूप में अपना इस बार का स्थापना दिवस मनाया है। अच्छा, 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस भी 1 नवंबर को होता है। ये 2 केंद्र शासित प्रदेश हैं, लक्षद्वीप और पुडुचेरी। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40,000 लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में जनजाति नृत्य महोत्सव शुरू हुआ है? तो अभी छत्तीसगढ़ में जनजाति नृत्य महोत्सव शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, मैंने आपको अभी फर्स्ट क्वेश्चन बताया, छत्तीसगढ़ का स्थापना दिवस भी 1 नवंबर को ही मनाया जाता है। तो छत्तीसगढ़ के स्थापना दिवस पर छत्तीसगढ़ में ये जनजाति नृत्य महोत्सव शुरू हुआ है और इसको भी राज्य उत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। अच्छा, छत्तीसगढ़ की बात है तो ये है मैप में छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? रायपुर। अच्छा, एक शहर है रायपुर और एक शहर है नया रायपुर। जो नया रायपुर शहर है उसका नाम बदल के अटल नगर किया गया है। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेश बघेल। और छत्तीसगढ़ की गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके।
अच्छा, अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत अधिकारों के विस्तार को लागू किया है। सी एफ आर अधिकारों को मान्यता देने वाला दूसरा राज्य छत्तीसगढ़ बना है और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की है। अच्छा, बात छत्तीसगढ़ की है तो छत्तीसगढ़ में अचानकमार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बादलखोल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बरनामा पारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा 2022 में किसे भारत का एम्बेसडर बनाया गया है? तो इस बार की फीफा वर्ल्ड कप में भारत का एम्बेसडर बनाया गया है अभिनेता रणवीर सिंह को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अभिनेता रणवीर सिंह इस बार के फीफा वर्ल्ड कप में भारत के एम्बेसडर होंगे। अच्छा, इस बार का फीफा वर्ल्ड कप ये कहां पे होगा? ये कतर में होगा। और कब होगा? 20 नवंबर को शुरू होगा और 18 दिसंबर तक चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मैंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है? तो अभी मैंगटियन नामक एक लैब मॉड्यूल चीन की अंतरिक्ष स्टेशन ने लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये चीन ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मैंगटियन नामक मॉड्यूल लॉन्च किया है। अब चीन के अंतरिक्ष स्टेशन के लिए लॉन्च हुआ है तो चीन की जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम क्या है? सी एन एस ए, यानी कि चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। अब बात चाइना की है तो ये है मैप में चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी फिर से तीसरी बार चाइना के प्रेसिडेंट बने हैं जी जिनपिंग। अच्छा, अभी चीन ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया है। विश्व में मछली का उत्पादन सबसे ज्यादा चीन में हो रहा है। चीन ने सफलतापूर्वक पहली सौर वेधशाला क्वाफू वन लॉन्च की है। अच्छा, चीन ने दो नए प्रायोगिक उपग्रह सियान 14 और सियान 15 लॉन्च किए हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में चीन टॉप पर रहा है। अच्छा, फुजियान नामक तीसरा विमान वाहक पोत चीन ने लॉन्च किया है। एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया था टूटे हुए चावल से रिलेटेड। टूटे हुए चावल का सबसे बड़ा आयातक देश है चीन। सोने का सबसे बड़ा उपभोक्ता है चीन। एक कचरे का सबसे बड़ा उत्पादक है चीन। और दुनिया में कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश है चीन। अच्छा, अभी मैंने चाइना की स्पेस एजेंसी का नाम बताया था सी एन एस ए। यहाँ पे और भी तीन देशों के नाम लिखे हैं, इनकी स्पेस एजेंसी का नाम आपको पता है?
रूस। रूस की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? रॉस कॉस्मोस। जापान की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? जाक्सा। और अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम आप जानते हैं, नासा। अच्छा, इंडिया की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण करेगा? तो रोटेशनल अध्यक्षता, अभी यूएनएससी की रोटेशनल अध्यक्षता घाना ग्रहण करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब घाना, तो ये है मैप में घाना। घाना की कैपिटल क्या है? अकरा। घाना की करेंसी क्या है? घाना कैंडी। और घाना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? नाना अकुफो अडो। कौन है? नाना अकुफो अडो। अब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि UNSC, United Nation Security Council, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और यूएनएससी के जो पे फाइव कंट्री हैं उनके नाम आपको याद रखने हैं। पे फाइव कंट्री कौन है? यूएस, यूके, फ्रांस, रसिया और चाइना। ये संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पाँच परमानेंट मेंबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इकतालीस में शारजाह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो शारजाह सुन के ही आपको पता लग गया होगा, शारजाह यूएई का एक शहर है। यहाँ पे इकतालीस में शारजाह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का शुभारंभ हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले की इस बार थीम क्या है? स्प्रेड द वर्ड। क्या है? स्प्रेड द वर्ड. और इस बार के अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का गेस्ट ऑफ ऑनर कौन है? इटली। अब यूएई, तो ये है मैप में यूएई। यूएई की कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. UAE की करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और यूएई के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। अच्छा, अभी मालाबार गोल्ड्स ने व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते के तहत यूएई से 25 किलोग्राम सोने का आयात किया। बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन दुबई में शुरू हुआ। भारतीय निवेशकों की मदद के लिए यूएई में फास्ट ट्रैक तंत्र स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने एआई अवतार स्टार्टअप अल्टर का अधिग्रहण किया है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड स्टार्टअप है अल्टर, इसका अधिग्रहण अभी गूगल ने किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। गूगल ने इसका अधिग्रहण लगभग 100 मिलियन डॉलर में किया। 100 मिलियन डॉलर का मतलब कितना हुआ? अप्रोक्स 824 करोड़ रुपए। तो गूगल ने इस artificial intelligence based avatar startup Alter का अधिग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रदेश की पुलिस ने अपना तीसरा स्थापना दिवस मनाया? तो अभी लद्दाख की पुलिस ने अपना तीसरा स्थापना दिवस मनाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
अब लद्दाख तो ये है मैप में लद्दाख। लद्दाख के प्रेजेंट टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? आर के माथुर, यानी कि राधा कृष्ण माथुर। अच्छा, अभी लद्दाख में भी मैं भी सुभाष अभियान शुरू किया गया। अग्नि तत्व अभियान का पहला सेमिनार लेह में आयोजित किया गया। छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा ये लेह में शुरू हुई। सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए भारत के पहले सामुदायिक संग्रहालय का उद्घाटन लेह में हुआ। भारत का पहला चलता फिरता सिनेमाघर यानी कि रोविंग सिनेमा हॉल लेह में स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट लॉन्च किया है? तो स्पेस एक्स, ये एलॉन मस्क की कंपनी है, इसने अभी दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आपको पता है एलॉन मस्क ने अभी ट्विटर को खरीद लिया है, तो ट्विटर के अब ऑफिशियली मालिक बन गए हैं एलॉन मस्क। और ट्विटर में अब एक नया फीचर लॉन्च कर रहे हैं। आपने देखा होगा ट्विटर में जितने भी सेलिब्रिटी थे उनके पास ब्लू टिक हुआ करता था, उनकी प्रोफाइल पर ब्लू टिक लगा होता था। अब ट्विटर में इस ब्लू टिक के लिए चार्ज लिया जाएगा। आठ डॉलर पर मंथ इस ब्लू टिक के लिए ले जाएँगे। आठ डॉलर का मतलब है लगभग साढ़े छह सौ रुपए। ये ब्लू टिक के लिए ट्विटर अब चार्ज करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है? तो अभी गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, अभी जल जीवन मिशन के तहत शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य गुजरात बना है। प्रधानमंत्री मोदी ने गांधीनगर में mission school of excellence launch किया। बारहवां डिफेंस एक्सपो गांधीनगर में शुरू हुआ। और गुजरात का मोंडेरा भारत का पहला ट्वेंटी फोर बाई सेवन सौर ऊर्जा संचालित गाँव बना है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। इतना आप गुजरात के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने एडवर्ड एम केनेडी को फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार सम्मान से नवाजा है? तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। इन्होंने बांग्लादेश मुक्ति में योगदान देने के लिए ढाका में पूर्व अमेरिकी सीनेटर एडवर्ड एम केनेडी को फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार से मरणोपरांत सम्मानित किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये अवार्ड इनके बेटे Edward M Ted Kennedy junior को दिया गया।
अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अच्छा, बांग्लादेश में वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू होगा। बांग्लादेश के क्रिकेटर रूबल हुसैन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने हैं तमीम इकबाल। वसीफा नाजरीन केटू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। और बांग्लादेश के खिलाड़ी तमीम इकबाल ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। अच्छा, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? इंडिया और बांग्लादेश के बीच में संप्रति नाम की डिफेंस एक्सरसाइज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश ने 1 नवंबर को अपना मुक्ति दिवस मनाया है? तो पुडुचेरी ने 1 नवंबर को अपना मुक्ति दिवस मनाया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, पुडुचेरी ये 1 नवंबर उन्नीस सौ चौवन को जनमत संग्रह के बाद फ्रांसीसी उपनिवेशवाद से मुक्त हुआ था, इसीलिए 1 नवंबर को पुडुचेरी का मुक्ति दिवस मनाया जाता है। अच्छा, कभी आपने मैप में पुडुचेरी को ध्यान से देखा? कहां पे आपको दिखता है? आप इस मैप में देखिए, इसमें आपको 4 डॉट दिखाई देंगे। ये 4 डॉट 3 अलग-अलग राज्यों में है। एक डॉट आपको दिख रहा होगा माहे, ये कहां पे है? केरल में है। एक डॉट आपको दिख रहा होगा यनम, ये कहां पे है? आंध्र प्रदेश में है। और 2 डॉट आपको दिख रहे होंगे कराईकल और पौंडीचेरी, ये तमिलनाडु में है। ये 4 जिले हैं पुडुचेरी के, और यही 4 जिले मिलकर पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश बनाते हैं, जिसमें से जो पौंडीचेरी है ये पुडुचेरी की कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका और किस देश ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया? तो अभी अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब साउथ कोरिया, तो ये है मैप में साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? सियोल। साउथ कोरिया की करेंसी क्या है? South Korean won. और साउथ कोरिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? युन सुक योल। कौन है? युन सुक योल। अच्छा, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Thirty eighth parallel. Next question है, हाल ही में यूपीआई के जरिए अक्टूबर माह में लेन देन कितने प्रतिशत बढ़ा है? तो अभी यूपीआई के थ्रू अक्टूबर 2022 में लेन देन 7.7% बढ़ा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने समलैंगिक कपल के लिए एक साझेदारी प्रमाण पत्र योजना शुरू की है? तो अभी जापान ने पहली बार समलैंगिक कपल के लिए साझेदारी प्रमाण पत्र योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। जैसे कोई समलैंगिक कपल है, अब वो साथ में रहते हैं तो उनको एक साझेदारी प्रमाण पत्र दिया जाएगा। यही प्रमाण पत्र उनके साथ रहने का प्रमाण होगा और ये प्रमाण पत्र वो गवर्नमेंट में डॉक्यूमेंट की तरह यूज कर सकते हैं। अब जापान, तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? फुमियो किशिदा। अभी जापान ने निहोन्सु के लिए जीआई टैग पाने के लिए आवेदन किया। जापान गर्भवती महिलाओं पर पुनर्विवाह प्रतिबंध हटाएगा। भारत और जापान की नौसेना के बीच जिममैक्स 2022 सैन्य अभ्यास शुरू हुआ था। अभी जापान के सकुराजिमा ज्वालामुखी में लगातार तीन दिन तक विस्फोट हुआ। इतना आप जापान के बारे में याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में Luiz Inacio Lula da Silva किस देश के नए राष्ट्रपति बने? तो अभी Luiz Inacio Lula da Silva ये ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने इस्तीफा दिया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.